हेलो दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं आपका हाइड्रोप्योर के चैनल में। दोस्तों, मैं आपको आज बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बताने जा रहा हूं। Water softener में salt Regeneration क्या होता है और salt Regeneration कैसे करते हैं, ये इन्फॉर्मेशन देने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। दोस्तों, वीडियो पूरा आखिरी तक देखें और बिल्कुल ही मिस ना करें या फिर स्किप ना करें, क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट बातें आज मैं बता रहा हूँ पूरे वीडियो में। चलो शुरू करते हैं salt Regeneration क्या होता है। दोस्तों, water softener यानी क्या होता है, बेसिकली अपने पानी में जो कुछ वाटर का हार्डनेस है वो सब फिल्टर करने का काम यानी सॉफ्टनर करता है। दोस्तों, water softener में सबसे मेन चीज़ होती है salt Regeneration यानी कि क्लीनिंग प्रोसीजर। जो कुछ इम्प्योरिटीज़ है, मेटल्स है, आयन्स है, वो सब सॉफ्टनर में जमा हो जाती है, उसे निकालना होता है हफ्ते में एक बार। उस क्ली-, उस क्लीनिंग प्रोसीजर के लिए सॉल्ट यानी कि नमक ज़रूरी होता है। सॉफ्टनर के मटेरियल में मेन चीज़ होती है रेजिन, जो कि सब एब्जॉर्ब करने का काम करता है, यानी जो कुछ फिल्ट्रेशन का काम करता है वो सब करता है रेजिन मटेरियल। अभी रेजिन कैसे होता है, ये थोड़ा सा स्लिपरी मटेरियल होता है, जेली फॉर्म में रहता है और सिंथेटिक मटेरियल रहता है और दानेदार रहता है। अब देखेंगे हार्डनेस। हार्डनेस यानी कैल्शियम, मैग्नीशियम, कार्बोनेट, ये सब रेजिन एब्जॉर्ब करता है। जब नमक का पानी रेजिन के साथ आता है तो रेजिन सॉल्ट वाटर के सोडियम और क्लोराइड को एब्जॉर्ब करता है। ये आयन एक्सचेंज होता है और ये एक्सचेंज होते रहते हैं क्योंकि रेजिन के दो टाइप होते हैं, cation exchange resin and anion exchange resin. इसीलिए सॉल्ट वाटर यानी कि सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन क्लीनिंग के लिए यूज़ होता है। अभी आप सोचेंगे कि ये सॉल्ट वाटर आपके यूज़ करने वाले वाटर में आएगा जब क्लीनिंग करेंगे, तो वैसे बिल्कुल ही होता नहीं है। जब सॉल्ट वाटर आप यूज़ करते हैं salt Regeneration process के लिए, तब क्या होता है, जो कुछ आयन एब्जॉर्ब किए हैं वो एक्सचेंज होते हैं आपके इम्प्योरिटी के साथ में, तो आपके पानी में तो कंपोनेंट आएंगे लेकिन वो सॉल्ट फॉर्म में नहीं आएंगे, यानी उससे कुछ हानि नहीं होगी आपके बॉडी पे।
जब ये salt regeneration होता है तब सॉल्ट वाटर तुरंत वेस्ट वाटर की लाइन से बाहर ड्रेन आउट हो जाता है। अभी आप सोचेंगे कि ये प्रोसीजर कितने टाइम तक चलता है, यानी रेजिन कितना एब्जॉर्ब कर सकता है। रेजिन का कुछ लिमिट होता है एब्जॉर्प्शन का, उसके बाद में वो एब्जॉर्ब नहीं कर पाता। ये लिमिट डिसाइड करता है कि कितने दिन बाद आपको क्लीनिंग करना है, salt Regeneration करना है। ये सब डिज़ाइन करते समय सोचा जाता है। उसी समय आपका कैलकुलेशन किया जाता है कि रेजिन कितना यूज़ है और आपका पानी का हार्डनेस कितना है। ये कैलकुलेशन पे डिसाइड होता है कि आपको क्लीनिंग प्रोसीजर कितने दिन बाद करना है, चार दिन बाद करना है या हफ्ते में एक बार करना है। जितना प्रॉपर क्लीनिंग होते रहेगा उतना ही आपके रेजिन के लाइफ ज़्यादा बढ़ती रहेगी, क्योंकि रेजिन एक सिंथेटिक मटेरियल है। अगर उसका एब्जॉर्प्शन की कैपेसिटी ही ख़त्म हो जाए तो वो फिल्ट्रेशन नहीं कर पाता। अभी हम देख रहे हैं ये वीडियो में तो इसमें सब नॉज नॉब बताए गए हैं या फिर वॉल, मल्टीपोर्ट वॉल बताया गया है, उस पर सब ऑप्शन दिए गए हैं। अगले वीडियो में हम अभी ये Explain करेंगे कि ये salt Regeneration करते कैसे है और ये दो वेसल क्या है। आशा करता हूँ कि हमारा वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर आया।